हेलो एवरीवन, आपका फिर से स्वागत है मेरे चैनल Gadgettherapy पे। मैं आज फिर आपके सामने लेकर आया हूँ नया वीडियो। आज के वीडियो में हम बात करेंगे अक्टूबर के जो फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं, Smartphones लॉन्च होने वाले हैं। ऐसे ही मैंने एक वीडियो सितंबर में बनाया था, सितंबर का मैंने लिस्ट बताया थे बहुत सारे फ़ोन्स का, जिसमें से बहुत सारे फ़ोन लॉन्च हुए, कुछ फ़ोन नहीं लॉन्च हो पाए, जैसे कि apple नहीं लॉन्च हो पाया ड्यू टू सम रीजंस। तो इसी तरीके से मैं ये अक्टूबर में भी आपके लिए एक वीडियो लाया हूँ, जो कि अक्टूबर में अपकमिंग वीडियो Smartphones का हमें लिस्ट हम बताएंगे। तो ये महीने भी भर भर के फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं। आप samsung की बात करो, samsung है, samsung है, apple है, vivo है, रेडमी है, रियलमी है, oneplus है, माइक्रोमैक्स है। तो ये फ़ोन्स, ये सारी कंपनियां अपना फ़ोन ये महीने फिर से लेके आ रही है। तो let's see कि कौन सी कंपनी कौन सा फ़ोन ये महीने लॉन्च कर रही है। तो जो पहला फ़ोन है जो लॉन्च होने वाला है अक्टूबर में, वो है आपका samsung का F41। Samsung ये पूरा एक नया सीरीज ला रहा है, F series. अब एग्जैक्टली क्या करेगा, रूमर्स तो ये भी सुनने में आ रहे हैं कि शायद से ये M series के जगह पे M series को रिप्लेस करके ये F series लाने वाले हैं। फिलहाल जो F41 है जो 8 अक्टूबर को लॉन्च होने वाला है, उसके कुछ स्पेसिफिकेशन इस तरीके से है कि जो आपका स्टोरेज रहेगा वो सिक्सटी फोर जी बी रहेगा, जो बैटरी है सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी रहने वाली है, रैम फोर जी बी का रहेगा, सुपर एमोलेड स्क्रीन रहेगा 6.5 का। अगर आप देख सकते हो स्पेसिफिकेशन के हिसाब से तो ये कहीं ना कहीं कुछ M series से ही मिल, मिलता जुलता है। तो देखते हैं कि अभी F series में और आगे samsung क्या करता है। जो अगला फ़ोन है जो लॉन्च होने वाला है जो कि है OnePlus, OnePlus 8T, जो बहुत टाइम से हम सुनने में आ रहा है। ये फ़ोन भी सितंबर में लॉन्च होने वाला था बट नहीं हुआ, बट अभी फाइनली डेट आ चुका है और ये 14 अक्टूबर में ये लॉन्च होने वाला है, oneplus ने बता दिया है। oneplus का लेकिन एक और चीज़ है कि OnePlus 8T और 8T Pro, जैसे कि 77 और सेवन, 70 और 70 Pro आया था, वैसे ही हम सोच रहे थे कि 8T और 8T Pro आएगा, बट oneplus ने ये रिवील किया है कि वो सिर्फ एक ही 8T करके लाने वाला है, 8T Pro phone नहीं आने वाला है। तो उसके जो स्पेसिफिकेशंस जो हमें मालूम पड़े हैं, अगर हम स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज वुड बी 120, मतलब एट जी बी रैम और वन ट्वेंटी जी बी का रहेगा, या तो फिर ट्वेल्व जी बी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का वेरिएंट रहेगा। सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच उसका डिस्प्ले रहने वाला है, फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी होने वाली है, फास्ट चार्जिंग 65 वॉट चार्ज उसका मिलने वाला है। जो फ्रंट कैमरे की अगर बात करूं तो 32 मेगापिक्सल होने वाला है और बैक कैमरा की बात करूं तो वही क्वाड फॉर्मेट में होने वाला है, 48 प्राइमरी होने वाला, फिर 16 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का इसका सेटअप होने वाला है। फिर जो नेक्स्ट फोन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट फोन आ रहा है vivo की तरफ से, vivo की तरफ से, तो vivo V20 और V20 Pro होने वाला है।
अगर हम इसके स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात करें तो बैटरी होने वाली है 4000 थाउज़ेंड की। स्नैपड्रैगन 765G octa-core होने वाला है, एट जीबी का रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज होने वाला है। कैमरा की बात करें तो फिर से इसका क्वाड कोर सेटअप कुछ होने वाला है, 64 में प्राइमरी, then 8 megapixel, 5 megapixel और 2 मेगापिक्सल का होने वाला है। फ्रंट में भी जो हमें मालूम पड़ा है शायद एटी टू जीबी का तो प्राइमरी रहेगा, शायद साथ में एक कैमरा और आएगा जो कि रहेगा 8 मेगापिक्सल का। देखते हैं कैसा रहेगा। स्टोरेज उसका वन ट्वेंटी एट जीबी है और एक्सपांडेबल टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक एक्सपांडेबल रहेगा। तो नेक्स्ट फोन जो है वो है नोकिया की तरफ से। ऑलरेडी नोकिया ने ये अनाउंस कर दिया है नोकिया 3.4, बट अभी तक इंडिया में अवेलेबल नहीं हुआ है, तो शायद ये अक्टूबर में इंडिया में मिलना चालू हो जाएगा। आ, ये अगेन एक मिड वेरिएंट फोन है इसके। नोकिया का अभी तक कोई फ्लैगशिप फोन लॉन्च नहीं हो रहा है, हम सब वेट कर रहे हैं कि नोकिया कब अपना फ्लैगशिप फोन लॉन्च करेगा। तो इसके अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 6.39 इंच का इसका स्क्रीन होने वाला है, 720 इंटू वन, वन फिफ्टी, फिफ्टीन सिक्सटी का। स्नैपड्रैगन 460 ऑक्टाकोर होने वाला है। इसका जो वेरिएंट आने वाले हैं वो एट जीबी रैम और फोर जीबी रैम में होने वाले हैं और storage would be from thirty two GB और सिक्सटी फोर जीबी का इसका स्टोरेज रहने वाला है। कैमरा की जो हमें मालूम पड़ा है, कैमरा जो फ्रंट कैमरा रहेगा वो 8 मेगापिक्सल रहेगा और जो बैक कैमरा रहेगा वो थर्टीन मेगापिक्सल का प्राइमरी, फिर 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का कैमरा रहने वाला है। बैटरी की अगर हम बात करें तो 4000 थाउजेंड एम एच की बैटरी होने वाली है और 10 वॉट का इसका शायद चार्जिंग आपको एडेप्टर मिलेगा। अब जो नेक्स्ट फोन है जो मेन है वो है आईफोन। आईफोन काफी फेमस फोन भी है, आपको पता है apple का, जो कि ट्रेंड रहा है हमेशा सितंबर में लॉन्च करते हैं, बट ये साल सितंबर में उन्होंने लॉन्च किया, लेकिन सिर्फ टैब लॉन्च किए और उन्होंने अपने वॉचेस लॉन्च किए हैं, आईफोन लॉन्च नहीं किया है। बट डेफिनेटली ये अक्टूबर में और अक्टूबर सेकेंड वीक जो रूमर्स आ रहे हैं कि अक्टूबर के सेकेंड वीक में लोग लॉन्च करने वाले हैं अपना आईफोन। और ये भी सुनने में आ रहा है कि आईफोन के चार वेरिएंट लॉन्च होने वाले हैं इस बार, चार वेरिएंट जो कि रहेगा iPhone mini, iPhone, iPhone 12 mini, sorry iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 pro और आईफोन 12 प्रो मैक्स, ये चार फोन उनके लॉन्च होने वाले हैं। तो देखते हैं कि लॉन्च होता है कि नहीं होता है, क्योंकि अभी तक कंफर्मेशन नहीं आया apple से, बट सुनने में आ रहा है कि डेफिनेटली अक्टूबर में वो लोग अपना आईफोन लॉन्च करेंगे। फिर हम आगे बात करें तो नेक्स्ट जो बात करेंगे वो है गूगल का। गूगल का ऑलरेडी फोर ए लॉन्च हो चुका है ग्लोबली, लेकिन इंडिया में अब तक नहीं अवेलेबल हुआ है, बट अक्टूबर में डेफिनेटली इसका वेरिएंट आएगा इंडिया में। और जो गूगल का दूसरा है फाइव, फाइव करके है, वो भी ग्लोबली लॉन्च होएगा अक्टूबर में, बट इंडिया में वो अक्टूबर में लॉन्च करते हैं कि उसके नेक्स्ट मंथ में लॉन्च करते हैं, वो अभी तक कुछ कंफर्मेशन नहीं है। फिर जो आगे बात करें तो Realme, Redmi, Poco, इनके तो आपको पता ही है भर भर के फ़ोन लॉन्च करते हैं हर महीने, तो ये महीने भी उनके कुछ फ़ोन लाइनअप्स है। तो जैसे कि Realme का X3 Pro करके कोई फ़ोन लॉन्च होने वाला है। <coughs> उसके स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो स्नैपड्रैगन 855 ऑक्टाकोर होने वाला है, स्क्रीन वुड बी 6.57 इंच का स्क्रीन होने वाला है। अगेन उनका जो कैमरा सेटअप है, जो रेयर कैमरा है वो क्वाड कोर के फॉर्म में होने वाला है, 64 प्राइमरी, 13 megapixel, 8 megapixel, 2 megapixel. Front में भी कुछ सुनने में आ रहा है 16 मेगापिक्सल का रहेगा फ्रंट कैमरा रहेगा, एट जीबी का रैम रहेगा, वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज रहने वाला है। बैटरी का अगर हम बात करें तो बैटरी आएगा 4200 एमएच की बैटरी आने वाली है। फिर आगे हम बात करें तो Realme, Realme 7i करके आने वाला है, ये इनका अगेन कोई बजट फोन है, तो इसका स्पेसिफिकेशन आप देख सकते हो स्क्रीन पे। फिर Realme का ही आगे C17 आने वाला है, अगेन उसका भी आप स्पेसिफिकेशन देख सकते हो। आ, अभी अगर हम बात करें Xiaomi की, Xiaomi का Mi 10T series करके एक है जो कि काफी टाइम से सुनने में आ रहा है, लॉन्च होने वाला है। ग्लोबली जो है वो इस नाम से लॉन्च होएगा Mi 10T के, बट इंडिया में हमें सुनने में आ रहा है कि वो लॉन्च होने वाला है अलग नाम से, जो कि Redmi 10 Note 10 के फॉर्म में या फिर Redmi Note 10 Pro के नाम से, कुछ अलग नाम से लॉन्च करने वाले। Xiaomi का ये हमने रिसेंटली देखा है कि वो लोग एक ही फोन को अलग अलग मार्केट में अलग अलग नाम से लॉन्च कर रहे हैं। अब पता नहीं अब Xiaomi क्या करना चाहता है, बट जो ये Mi 10T series करके है जो सुनने में आ रहा है, जो ग्लोबली लॉन्च होने वाला है, इंडिया में अक्टूबर में आने के चांसेस है, और उसका नाम कुछ Redmi Note 10 या फिर Redmi, Redmi Note 10 Pro के नाम से आने वाला है। स्पेसिफिकेशन की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं आगे स्क्रीन पे कि 6.67 का कुछ इसका स्क्रीन होने वाला है, स्नैपड्रैगन 865 ऑक्टा कोर होने वाला है। रैम की बात करें तो एट जी बी का रैम और स्टोरेज रहेगा 128 और 256 जीबी में। कैमरा की बात करें तो कैमरा यहाँ पे 108 मेगापिक्सल का सुनने में आ रहा है प्राइमरी, बट देखते हैं कि कैसे क्या लॉन्च होता है। आ, बैटरी की अगर मैं बात करूँ तो 5000 एम एच की बैटरी होने वाली है विद फास्ट चार्जिंग, 50 what का फास्ट चार्जिंग उसके साथ मिलेगा। फिर आगे ही हम बात करें तो Xiaomi का ही आगे Redmi, Redmi 9i करके आने वाला है। ये आ, सुनने में आ रहा था कि सितंबर में लॉन्च होगा, बट सितंबर में लॉन्च नहीं हुआ है, तो शायद ये अक्टूबर में लॉन्च होएगा। ये फिर से इनका एक बजट फोन है। फिर आगे बात करें तो Asus का Zen 7 और Zen 7 Pro, ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है ताइवान में और बाकी जगहों पे, इंडिया में अभी तक नहीं हुआ है। आ, सुनने में आ रहा है शायद वो लॉन्च होगा, बट कुछ गारंटी नहीं कि लॉन्च होगा कि नहीं होगा। अगर हुआ तो इसी महीने में होगा, नहीं तो फिर शायद चांसेस कम है उसके लग रहे हैं। लास्ट में हम बात करेंगे माइक्रोमैक्स की। माइक्रोमैक्स का हमें दो महीने से सुनने में आ रहा है कि कमिंग सुन कमिंग सुन, तो ऐसा बोला जा रहा था कि सितंबर में वो आएंगे, बट ऑब्वियसली सितंबर में नहीं लॉन्च हुआ है, तो अब पता नहीं अक्टूबर में भी आएगा कि नहीं आएगा। बट माइक्रोमैक्स डेफिनेटली नए फ़ोन के साथ आने वाला है और इनके फ़ोन के जो रेंज होने वाले हैं ये ऑब्वियसली पंद्रह हज़ार से नीचे के होने वाले हैं। बट अब देखते हैं कि माइक्रोमैक्स कभी लॉन्च करता है। सुनने में तो आ रहा है, उन्होंने ऑलरेडी अपने ट्विटर पे डाल दिया है कि कमिंग सून, बट ये कमिंग सून अभी एक हफ्ते में होता है, एक महीने में होता है कि आने वाले साल में होता है, तो देखते हैं। तो ये सब फ़ोन्स थे ये मंथ के, ठीक है। और फिर हम देखेंगे अगले महीने फिर से हम मिलेंगे फिर से अपकमिंग फ़ोन के साथ। तो अगर आप मेरे चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को डेफिनेटली Like कीजिए।